नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अविनाश शर्मा, वापस स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel positive builders में। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको स्टैंडर्ड साइज़ ऑफ डोर के बारे में बताएंगे, आपको अपने घर के दरवाज़ों का क्या साइज़ रखना है और उसी के साथ अगर आप एक साइट इंजीनियर हैं, आप अपने घर की कंस्ट्रक्शन करवाना चाहते हैं तो आज की वीडियो जो है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इसीलिए वीडियो को अंत तक देखें। दोस्तों, आप जो है वो अपने घर के लिए door frame बनाना चाहते हैं, चौखट बनवाना चाहते हैं, फिर आप कहीं से ख़रीद के लाना चाहते हैं, तो उससे पहले आपको door frame की स्टैंडर्ड साइज़ के बारे में पता होना चाहिए। अगर आप मार्केट से एक बार डोर फ्रेम्स को परचेज़ करते हैं, उसके बाद उसे रिप्लेस करना मुश्किल हो जाता है। इससे पहले आप जो है वो मेजरिंग टेप से आप उसके डिस्टेंस को माप लीजिए, उसके लेंथ विड्थ को माप लीजिए। वो जो डोर है, door frame जो है वो स्टैंडर्ड साइज़ के होनी चाहिए। तो आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी दी जाएगी, वीडियो पर बने रहें। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बता दूं, door frame जो है उसका साइज़ जो है वो अलग-अलग रहता है। बेडरूम की अलग साइज़ की door frame होगी, किचन की door frame जो है वो अलग साइज़ की होगी और वॉशरूम की door frame भी अलग साइज़ की होगी और मेन डोर जो होता है उसकी door frame भी अलग साइज़ की होगी। लेकिन स्टैंडर्ड साइज़ की बात करें तो आपको इस वीडियो में हम बेडरूम की door frame का स्टैंडर्ड साइज़, किचन और वॉशरूम की door frame का स्टैंडर्ड साइज़ के बारे में बताएंगे। वीडियो पर अंत तक बने रहें क्योंकि आज की जानकारी आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। दोस्तों, जो बेडरूम के door frame का साइज़ है वो है सात फीट उसकी ऊंचाई रहेगी अंदर से और तीन फीट जो है वो उसकी चौड़ाई रहेगी अंदर से। वुड उसमें इंक्लूड नहीं की जाएगी। बहुत सारे लोग जो है कारपेंटर उसमें जो है वो बाहर तक का साइज़, उसमें वुड को भी काउंट करते हैं, तो उसके साइज़ के साथ जो है वो सात फीट जो है वो इसकी डिस्टेंस लेते हैं। तो आपको ऐसा नहीं करना। जो स्टैंडर्ड साइज़ है डोर का वो है सात फीट ऊंचाई और तीन फीट जो है उसकी चौड़ाई, लेकिन वुड के अंदर अंदर जहाँ पे आपका डोर लगेगा वहाँ तक की जो वुड को छोड़कर आप अंदर से अगर उसका डिस्टेंस को लेंगे, वुड उसमें इंक्लूड नहीं करेंगे, तो वहाँ तक का साइज़ जो होता है वो सात फीट उसकी ऊंचाई रहती है और तीन फीट उसकी चौड़ाई रहती है। तो आपको बहुत सारे लोग जो हैं वो स्टैंडर्ड साइज़ के बारे में बता देंगे, डोर के बारे में कि क्या स्टैंडर्ड साइज़ उसका होता है, लेकिन आपको कंप्लीट नॉलेज नहीं देगा। तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखें क्योंकि यहाँ पे हम आपको छोटी-छोटी बातों के बारे में बता रहे हैं कि सात फीट जो ऊंचाई है वो अंदर से अंदर है, वुड उसमें इंक्लूड नहीं है। अब बारी आती है किचन door frame की। तो दोस्तों, किचन की जो door frame है उसका साइज़ जो रहता है वो दो फीट छः इंच है। वहाँ पे साइज़ को थोड़ा सा कम कर दिया गया है चौड़ाई में, लेकिन जो उसकी ऊंचाई है वो सात फीट ही रहेगी। और सबसे इम्पोर्टेंट बात कि सात फीट जो है ऊंचाई जो है वो हमेशा बेडरूम में रहेगी, किचन की door frame में रहेगी और वॉशरूम में भी सात फीट ऊंचाई का डोर ही लगाया जाएगा, door frame बनाई जाएगी। उसी के साथ बात करते हैं मेन डोर की। तो दोस्तों इसके लिए अलग वीडियो बनाऊंगा। इसकी हाइट जो है वो ज़्यादा होती है और क्यों होती है, और चौड़ाई भी इसकी ज़्यादा होती है और क्यों रखते हैं, तो इसके लिए एक अलग वीडियो बनाऊंगा, उसमें डिटेल में आपको बताऊंगा। यहाँ पे बात की जा रही है बेडरूम की door frame के बारे में, किचन और वॉशरूम की door frame के बारे में। तो दोस्तों अब बारी आती है वॉशरूम के door frame के बारे में। देखिए किचन की door frame और वॉशरूम आपका जो बाथरूम है उसकी door frame जो है वो सेम साइज़ की रहेगी, इसमें किसी भी तरह का कोई भी चेंजेस नहीं होंगे। तो दो फीट छः इंच जो है वो चौड़ाई इसकी रहेगी, उसी के साथ सात फीट इसकी ऊंचाई भी रहेगी। तो आपको जो बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, आप जो है वो हमेशा ध्यान में रखें कि जो ऊंचाई है वो आपकी लकड़ी उसमें काउंट नहीं की जाएगी, जो वुड उसमें लगाई गई है उसको काउंट नहीं किया जाएगा। ऊंचाई होगी वो सात फीट जो है वो लकड़ी को छोड़कर होगी, वुड को छोड़कर होगी। तो आप इसमें कंफ्यूज ना हो। और चौड़ाई भी आपकी अंदर से अंदर जो है वो तीन फीट की होनी चाहिए। तो ये थी बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी स्टैंडर्ड साइज़ डोर के बारे में हमने आपको इस वीडियो में बताया है। दोस्तों अगर आपको जो है वो डोर से जुड़ी, स्टैंडर्ड साइज़ से जुड़ी किसी भी तरह की कोई जानकारी चाहिए तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में टाइप करें, मैं आपको जल्द से जल्द जो है वो इसका रिप्लाई करूंगा। और अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो दोस्त आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
हमारे YouTube channel positive builder को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो आपको समय पर मिलती रहें। धन्यवाद।